हेलो डियर फ्रेंड्स, तो कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ लेकर के मैं आया हूँ। इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि state education minister Govind Singh Dotasra ने कंप्यूटर शिक्षक भर्ती को लेकर के क्या कहा है। सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखना। आपको एक ऑफिशियल ट्वीट के माध्यम से ये दिखाऊंगा कि जो गोविंद सिंह डोटासरा है उन्होंने स्टूडेंट्स को सांत्वना देते हुए क्या कहा है और कब तक हो सकती हैं भर्ती परीक्षाएं, ठीक है, और क्या कुछ अपडेट रहेगा, सिलेबस कब तक आ सकता है, सब कुछ मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि राजस्थान में पहली बार होने जा रही कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती को स्थायी भर्ती करने की सहमति वित्त विभाग से मिल चुकी है। ये जो ट्वीट है ये ऑफिशियल ट्वीट किसका है? गोविंद सिंह डोटासरा का है, जो शिक्षा मंत्री हैं, और उन्होंने कहा है कि राजस्थान में पहली बार होने जा रही कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती को स्थायी भर्ती की सहमति वित्त विभाग से मिल चुकी है। देखिए, ये जो भर्ती आई थी ये दस हज़ार प्लस पदों पर भर्ती है। पहले इसको जो है आपको संविदा बेस पर रखा गया था, ठीक है। संविदा बेस का मतलब है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर भर्ती थी, इसमें आपको एग्जाम देना होगा लेकिन आपको इसमें परमानेंट गवर्नमेंट सर्विस नहीं मिलेगी। तो इसको लेकर के काफ़ी स्टूडेंट्स ने जो है ऑब्जेक्शन खड़ा किया था, जिसकी वजह से वित्त विभाग को इस बात को स्वीकृत करना पड़ा कि ये जो भर्ती है ये स्थायी की जाए, यानी कि परमानेंट की जाए। देखिए, संविदा बेस का मतलब ये होता है कि आपको कभी भी हटा सकते हैं और आप एक प्राइवेट टाइप में ही रहोगे, ठीक है। लेकिन स्थायी का मतलब आप एक गवर्नमेंट टीचर के रूप में रहोगे, जिस तरह first grade, second grade, third grade वाले रहते हैं, रीट वाले, ठीक है, उसी तरह से। अब वित्त विभाग ने इसकी मंजूरी दे दी है, तो अब क्या है, अब इसका सिलेबस की हम बात करें तो आगामी हफ्ते में भर्ती का सिलेबस जारी कर आगे की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। यानी कि आप मान करके चलिए एक से दो हफ्ते के अंदर अंदर आपको इसका सिलेबस देखने को मिलेगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि सर इसका सिलेबस क्या है, तो इसका सिलेबस आपको जल्द ही इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर देखने को मिलेगा। जैसे ही सिलेबस आएगा मैं आपको इसके सिलेबस के बारे में भी अलर्ट कर दूंगा, ठीक है। तो पहली बात तो जो लोग अभी भी ये सोच रहे हैं कि उन्हें उनकी जो कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती है, कंप्यूटर अनुदेशक का मतलब होता है दोस्तों computer teacher की जो भर्ती है वो अगर यदि परमानेंट बेस पर नहीं है तो वो गलत सोच रहे हैं। अब से आपकी जो भर्ती है वो परमानेंट बेस पर रहेगी। जैसे रीट के फर्स्ट सेकंड थर्ड ग्रेड वाले टीचर रहते हैं वैसे ही आपकी पोस्ट भी होगी, ठीक है। और आपको जो है राजस्थान के अंदर किसी भी स्कूल में ज्वाइनिंग मिल सकती है। मेन बात यह है कि ये जो भर्ती है वो पहली बार आई है राजस्थान के अंदर। पहले कंप्यूटर अनुदेशक की वैकेंसी नहीं थी, अब जो है पहली बार आई है, ठीक है ना। तो जो लोग इंटरेस्टेड हैं, जो लोग कंप्यूटर टेक्नोलॉजी से ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, अंडर ग्रेजुएट हैं, वो लोग इसके अंदर फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। रीट की तरह इसका एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। और इसका जो सिलेबस है मैंने आपको बता ही दिया है। इसकी जब देखो वित्त विभाग से मंजूरी मिल चुकी है ना, तो इसका मतलब है कि ये परमानेंट हो चुकी है। वित्त विभाग ने जिस भर्ती को मंजूरी दे दी वो परमानेंट हो जाती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स के लिए जो सबसे बड़ी चिंता का जो विषय था वो अब हट चुका है। रही बात दोस्तों ये एग्ज़ाम कब तक हो सकती है, देखो सिलेबस आने के एक से डेढ़ महीने के बाद में ये एग्ज़ाम जो है आपके करवाए जा सकते हैं, क्योंकि एक से डेढ़ महीने तक का तो इसमें टाइम लगेगा, ठीक है। तो आप यूँ मान सकते हो कि अक्टूबर नवंबर तक इसके एग्ज़ाम होने के चांसेस हैं।
ठीक है। उससे पहले पटवार वगैरह, रीट वगैरह, सब इंस्पेक्टर वगैरह के एग्जाम्स जो हैं वो भी करवाए जाएंगे, ठीक है ना। और कल ही मैंने वीडियो डाली थी, जिसने नहीं देखी है वो देख लो कि सब इंस्पेक्टर को लेकर के क्या आ, कह रहे हैं स्टूडेंट्स और क्या कह रहा है बोर्ड, क्या एग्जाम पोस्टपोन किए जाएंगे नहीं किए जाएंगे। जिन लोगों ने वीडियो नहीं देखी है वो इससे पहले जो जस्ट वीडियो डाली है उससे जा कर के देख लेना, ठीक है। सब इंस्पेक्टर के एग्जाम्स को लेकर के बोर्ड ने क्या कहा है, क्या अपडेट्स है, स्टूडेंट्स क्या कह रहे हैं, क्या एग्जाम पोस्टपोन होने चाहिए नहीं होने चाहिए, सब कुछ मैंने उसमें बता दिया है। और आपको क्या लगता है वो मुझे कमेंट में बताना कि पोस्टपोन होने चाहिए नहीं होने चाहिए। और कमेंट में ये भी जरूर बताना कि कंप्यूटर टीचर की जो वैकेंसी है उसमें फॉर्म कौन कौन भर रहा है और किस किस ने जो है तैयारी स्टार्ट कर दी है, ठीक है। इसके अलावा बाकी की जो भी वैकेंसीज है उसको लेकर के भी मैं एक ब्रीफ वीडियो आपके लिए लेकर के आऊँगा कल सुबह या फिर कल शाम तक आपके लिए एक वीडियो आएगी जिसके अंदर बाकी वैकेंसीज के बारे में ब्रीफली बताऊंगा, जैसे vanrakshak vanpal ग्राम सेवक की है, ठीक है। तो आप लोग तैयार रहना और ये बताना कि आप लोगों को आप लोगों को जो है कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है, ठीक है। अभी आपको कौन से एग्जाम की तैयारी करनी है वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और मेरा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कोई भी क्वेरी या कॉन्टैक्ट आपको करना है आप कभी भी कर सकते हैं। चैनल पे प्लेलिस्ट है, आप उन्हें भी जाकर के देख सकते हैं। इसके अलावा चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना ताकि हमारी ऐसी ही टीचिंग वीडियोस आप तक पहुंचती रहे, ठीक है। और दूसरी बात दोस्तों, हम एक करंट अफेयर कोर्स भी लॉन्च करने जा रहे हैं, तो जिसको करंट अफेयर कोर्स चाहिए वो मुझे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है उन नंबरों पर व्हाट्सएप करेगा, वहाँ पे हम आपको सारी डिटेल बता देंगे। तो जो भी इंटरेस्टेड है, जिसमें उसमें हम स्टैटिक नेशनल सभी टाइप के करंट अफेयर करेंगे। जो भी इंटरेस्टेड है आप लोग मुझे व्हाट्सएप में पर्सनल मैसेज कर देना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।